पाकिस्तान से आए हुए तीसरे मेमान चाहिए तो तक्रीद देने जा रहा हूँ वादिये गंगो जवन से वादिये मेहान तक या यूं कहिए के हैधरवाद दकन से हैधरवाद सिन तक इनकी फिक्र ने आग में फूल खिलाए इन्हों ने इस तश्नगी के सफर के अलमिये को जिस तरह अपनी हर फर रौश्टी दे कर उस मिट्टी का करद अदा किया है जो हम सब पर वाजिब है ये कुछ इन्हीं का हिस्सा है इनकी शायदी पाकिस्तान की हमोमल भी है और उसकी मिजाज़तां भी और इसी दिये वहाँ के समाजी और सियासी मसाइल का आईना भी इसाईने में हमें चेहरा बचेहरा मूबबू अपना अक्स भी नजर आएगा और वो इर्टकार भी जो लिवायत में जिद्दत का जामिन होता है इनकी शेरी फिक्र ने जहां तमाम मरवज़ा इसनाब सुखन में इबलाफ किया है वहां नई इसनाब की इक्तराव इजात भी जरूरत के तहद की है किस तरह तराश कर सजाएं नादीदा ख्याल के बदन पर लफजों की सिली हुई कबाएं खवातिनों हजरात जह्मत कलाम दे रहा है हज़रत खिमायत अलूज़ाई जिज़त अज़ाई जी अब मैं अपने से सुनाओंगा अब तक तो अपने दोस्त का कलाम सुना रहा था बहाराद आपने देखा कि कितनी खुश्र शायरी आपने सुनी मैं चुँके बाद वतन की चली है और वहां की अलमी है आप तक पहुंचे हुए है एक बहुत मुक्तसर नजम सुनाता हूँ इसमें शायर हमारा मुश्तरका किरदार सामने आजाए नजम का उन्वान है सियासत ये सियासत भी क्या जब शै है ये सियासत भी क्या जब शै है मैं समझता हूँ मैं भी हक पर हूँ मैं समझता हूँ मैं भी हक पर हूँ तुम समझते हो तुम भी हक पर हो तुम समझते हो तुम भी हक पर हो मैं तुम्हें मार दू तो तुम हो शहीद मैं तुम्हे मार दो तो तुम हो शहीद तुम मुझे मार दो तो मैं हूँ शहीद मैं हूँ या तुम यहां वफदल खुदा सब शहीदों की सफ में शामिल है सब शहीदों की सफ में शामिल है सब यदीदों की सफ में शामिल है मैं हूँ या तुम यहां बफदल खुदा सब शहीदों की सफ में शामिल है सब यदीदों की सफ में शामिल है एक नजन शायद बहुत पहले जहां सुनाई थी मुझे याद दें लेकिन मेरे दोस उरूज ने बतुरे खास इसकी फर्माइश की मैं वो पेश कर दूँ और थोड़ी सी तवज्ज जरूर चाहूंगा इसका अन्वान है आईना दराईना आईना दराईना इस बार वो मिला तो अजब उसका रंग था इस बार वो मिला तो अजब उसका रंग था अलफाज में तरंग न लहजा दबंग था अलफाज में तरंग न लहजा दबंग था एक सोच थी के बिकरी हुई खालुखत में थी एक सोच थी के बिक्री हुई खालुफत में थी एक दर्ग था के जिसका शहीद अंग अंग था एक दर्ग था के जिसका शहीद अंग अंग था एक आग थी के राक में पोशीदा थी कहीं एक आग थी के राक में पोशीदा थी कहीं एक जिस्म था कि रूफ से मस्रूफ जंग था एक जिस्म था कि रूफ से मस्रूफ जंग था मैंने कहा कि यार तुझे क्या हुआ है ये मैंने कहा कि यार तुझे क्या हुआ है ये उसने कहा कि उम्रे रवां की अता है ये मैंने कहा कि यार तुझे क्या हुआ है उसने कहा कि उम्र रवां की आतार ये मैंने कहा कि उम्र रवां तो सभी की है मैंने कहा कि उम्र रवां तो सभी की है उसने कहा कि फिक्र नजर की सजा है मैंने कहा कि उम्र रवां तो सभी की है उसने कहा कि फिक्र नजर की सजा है मैंने कहा कि सोचता रहता तो मैं भी हूँ मैंने कहा कि सोचता रहता तो मैं भी हूँ उसने कहा कि आई ना रखा हुआ है मैंने कहा कि सोचता रहता तो मैं भी हूँ उसने कहा कि आई ना रखा हुआ है ये देखा तो मेरा अपना ही अक्से जली था वो देखा तो मेरा अपना ही अक्स से जली था वो वो शक्त मैं था और हिमायत अली था भी एक चोटी से नजम और कमसीली है यह भी इसके अंजास की इसका उन्वान है जवाब चंद मिस्रों की नजम में शायद कोई बड़ी हकिकत इसमें किमटाई हो जवाब सूरज ने जाते जाते बड़ी तमकिनत के साथ सूरज ने जाते जाते बड़ी तमकिनफ के साथ जुल्मत में डूबती हुई दुनिया पे की नजर कहने लगा कि कौन है बिसका पास्मा सूरज ने जाते जाते बड़ी तमकिनफ के साथ जुल्मत में डूबती हुई दुनिया पे की नजर कहने लगा कि कौन है बिसका फासमा मेरे सिवा है कौन जमाने का राह बर मैं था तो अपनी राह पे थी गामजन हयाद अब मैं नहीं रहूंगा तो ये सारी काइनात जुल्मात में भटकती फिरेगी तमाम राद अब मैं नहीं रहूंगा तो ये सारी काईनात जुर्मात में भटकती फिरेगी तमाम राद आफरी शिए है कि सूर्ज ये कहके जा ही रहा था कि एक दिया चुपके से जल उठा और उसे देखने ली देखcil अच्छा एक और ऐसी मुक्तसर सी चार पांच मिसलों की नजमा और पेश करो इसका अन्वान है अन्देशा सहमी सहमी खिल रही थी एक कली मैंने पूछा क्या खिदा का खौफ है सहमी सहमी खिल रही थी एक कली मैंने पूछा क्या खिदा का खौफ है जी नहीं एक दिन खिदा तो आएगी पिर सुना है उसने चुक्के से कहा सहमी सहमी खिल रही थी एक कली मैंने पूछा क्या खिदा का खौफ है जी नहीं एक दिन खिजा तो आएगी फिर सुना है उसने चिप्टे से कहा इस चमन का बागबाग गुल्ची में है उस चमन का बागबाग गुल्ची में सुलासियां तो बहुत सुन चुके है अच्छे ये हमारे कुछ सुलासियां तब मैंने एक तजर्वा किया है वो आप तक तो पहले ही पहुंच चुका तीन मिस्रों में बाद समेटने की कोशिश है और जिसे वो याद दिला रहे हैं वो इस व्लासिया सुना हूँ आज का दौर तो बड़ा कुछ नसीबी का दौर है कि हम चांद पर बिचले गए हैं लेकिन बहुत से और तकाजे हैं ये अकर्द हैं जो उतारने तो एक सुलासिया है इसका उन्वान है गर तका ये औज बेफराज है आवार अबादलो तीन मिस्रों में देखी बात ये औज बेफराज है आवार अबादलो कौपल ने सर उठा के बड़े फक्र से कहा ये औज बेफराज है आवार अबादलो कौपल ने सर उठा के बड़े फक्र से कहा पाउं जमी में गाड के सुए फलक चलो और चान्दी के हवाले से चान्द के गए हैं इसलिए ये हवाले से एक बाद मुझे भी सूजी का अपनी जमी का हुस्म था अपनी नजर से दूर लेकि मैंने ख्याल अफिया इसके शायद क्यों बात बनी हो कि अपनी जमी का हुष्ण था आपको याद होगा कि जब चांड पर पहला आद भी पहुंचा तो उसने बताया कि ये जमीन भी चांड की तरह रोशन नज़रा रही है ये हमसफर खुली हकीकत तो मैंने इस किया कि अपनी जमी का हुष्ण था अपनी नजर से दूर दुनिया को माहताब से देखा तो ये खुला अपनी जमी का हुष्ण था अपनी नजर से दूर दुनिया को माहताब से देखा तो ये खुला हम हों अगर बलंग तो ये खाक भी है दूर हम हो अगर बलंद तो ये खाग भी है अपनी जनी का हुच्छ था अपनी नजर से दूर दुनिया को माहताब से देखा तो ये खुला हम हो अगर बलंद तो ये खाग भी है अजर साब एक भी है देखिए शायद के ये एक पत्थर जो रास्ते में पड़ा हुआ है ये एक पत्थर जो रास्ते में पड़ा हुआ है इसे महबत तराश देतो इसे महबत समार देतो ये ही सनम है ये एक पत्थर जो रास्ते में पड़ा हुआ है इसे महबत समार देतो यही सनम है इसे अकीदत तराश लेतो यही हुदा है इसे अकीदत तराश लेतो यही हुदा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है हैं और यहाँ भी सुनते हैं कि यही होता है यह चांड का मसला है बाराल मैं बड़ी इतियात से चुश्माज़बी हवाले भी आ जाते हैं तो बड़ी इतियात के साथ एक बात कहने कोचिश्की है और दलील फराहँची है पुरान ही उस해 से तबज्य फरमाया ये हमारा अलम्या भी है और शायद सूचने की बार देख का मौन न जिद्दत फिक्ड़नजर बिली वो कौँ माइग है प्रफ्टार चांद गी फुद आ गही न जिद्दत ए फिक्ड नदर मिली वो वॉव आज भी है परस्तार चांग की जिस वॉव को रिवायत इशकुल कमर मिली जिस वॉव को रिवायत इशकुल कमर मिली मेरा ख्याल यह कुछ और चीज़े सुना लूँ हाज़े साब ये एक और सुना के मैं याद चाहता हूँ और फिक कोई गदल मुगरा सुना के आपको दिल पहला लूँ क्योंकि उसमें तरन्म सामिल होगा तो मैं एक और सुना दूँ क्योंकि हम ये 24 घंटे का सफर ताय करके दूरू यहां आए हैं लेकि बहरार ये दुनिया हम से शायद सद्धियों आगे हैं और यहां इल्म के आगे ही के जो चराफ रोशन है उसने हमें के कुछ रोशनिया आता की है तो इसी हवाले से एक फ्लासी है इसका उन्वान है इल्म मरना है तो दुनिया में तमाशा कोई कर जा मरना है तो दुनिया में तमाशा कोई कर जा और जीना है तो एक गोशे तनहाई में ऐदिन मरना है तो दुनिया में तमाशा कोई कर जा और जीना है तो एक गोशे तनहाई में ऐदिन मानी की तरहा लफ्स के सीने में उतर जा मानी की तदा लफ्स के सीदे में उताजाए। तो मेरा खाल अप मैं घुदल की सरफ आजाओंगा। अच्छाव। ए घुदल की कुछ शेर परेश करता हूँ अचमें शायद हम सब के जी तरह नहीं कुला है। मैंने अभी बाद याद आई हमारे विजोर्ग मौशरम एसान दानिश साथ बड़े खुश आवाज होते थे। एक उम्र आई के वो पिर तरन्म से नहीं पढ़ सकते थे। उनकी एक बड़े खुशुरत नजम थी। मुझे भी ये सादत हासल रही कि मैं उनके साथ एक मुशायर में शरीख हुआ। उन्होंने अपनी नजम शुरू की पहला मिस्रा पढ़ा। कि दोस्तों शायर नादार के क्या चाहते हो। तो आवाजाई तरन्म मा। तो अग चुक्कि अब एसान साथ का नाम आगया तो उनके एक शेर को मैं तबलु करनाब तक पहुँचा दूशुरू मेरे इखलास ने खाई नहीं दौलत से शिकत और इस मुल्क के फनकार से क्या चाहते हो। मेरे इखलास ने खाई नहीं दौलत से शिकत और इस मुल्क के फनकार से क्या चाहते हो। अज़र साथ यह गजल पेश करता हूं। शायद हम सब के कुछ मसाइल सुमया गया है। एक जबर वक्त है के सहे जा रहे हैं हम। एक जबर वक्त है के सहे जा रहे हैं हम। और इसको जिन्दगी भी कहे जा रहे हैं हम। और इसको जिन्दगी भी कहे जा रहे हैं हम। और खारतोर से यह शियर इसके लिए मैंने वदल करिए। के एजाज दीदनी है तिलस में सराव का। अजाज दीदनी है तिलस में सराव का। दर्या रुका हुआ है बढ़े जा रहे हैं हम। अजाज दीदनी है तिलस में सराव का। दर्या रुका हुआ है बढ़े जा रहे हैं हम। उची इमारतों पहे तामीर का गुमाद उची इमारतों पहे तामीर का गुमाद और अंदरून जात दहे जा रहे हैं हम। उची इमारतों पहे तामीर का गुमाद और अंदरून जात दहे जा रहे हैं हम। रहने की ये जगाह तो नहीं है मगर यहां। रहने की ये जगाह तो नहीं है मगर यहां। पत्थर बने हुए हैं रहे जा रहे हैं हम। पत्थर बने हुए हैं रहे जा रहे हैं हम। और ये दिल की तीरगी है के किसमत की तीरगी। ये दिल की तीरगी है के किसमत की तीरगी। सुरज की रोशनी में गहे जा रहे हैं हम। सुरज की रोशनी में गहे जा रहे हैं हम। एक जबर वक्त है के सहे जा रहे हैं। और इसको जिन तगी भी कहे जा रहे हैं। करते जासे में गहें। झाल झाल